दो दिन पहले एक युवा लड़की को पुरुषों के एक समूह द्वारा प्रताड़ित करने और मारपीट करने का एक वीडियो social media पर वायरल हो रहा था। वीडियो में पांच अज्ञात लोगों को एक युवती को प्रताड़ित करते और उसकी पिटाई करते हुए देखा गया। वीडियो को व्यापक रूप से साझा भी किया गया और आखिरकार इससे छः की गिरफ्तारी हुई। घटना में पीड़ित और अपराधियों की पहचान Bengaluru और Dhaka में Police द्वारा Bangladeshi निवासियों के रूप में की गई। रिपोर्ट्स के मुताबिक वो लड़की जो मामले की पीड़िता थी, मामला सामने आने पर लापता हो गई थी, को Police टीम ने केरल के कोझिकोड में ढूंढ लिया, जहां वो अपने एक फ्रेंड के घर रह रही थी। गिरफ्तार करने के बाद उनमें से ridoy बाबू और Sagar ने पुलिसकर्मियों पर हमला किया और भागने की कोशिश की थी। आत्मरक्षा में Police ने भी फायरिंग की और उनके घुटनों पर गोली मारी, जो कि लड़की के उत्पीड़न के आरोप में Bengaluru में गिरफ्तार किए गए छह लोगों में से एक हैं। ridoy बाबू जो मानव तस्करी नेटवर्क से जुड़े हैं, Police के रिपोर्ट के अनुसार वह इस मामले के मुख्य आरोपी हैं। इसका असली नाम रिफादुल इस्लाम है। आज मैं आपको ridoy बाबू के बारे में बताने जा रही हूँ, जो कि social media पर एक टिकटॉक स्टार हैं। Authorities said, stating, we learned that Ridoy had shot videos with girls and uploaded them on an online platform and gained popularity in Bangladesh. Ridoy बाबू ने इतनी लोकप्रियता लोकप्रिय थे टिकटॉक में और इसी लोकप्रियता का उन्होंने दुरुपयोग किया। वो लड़कियों को नौकरी देने का झूठा वादा करके उनकी तस्करी किया करते थे। 25 वर्षीय ridoy बाबू बांग्लादेश में एक बड़ी टिकटॉक शख्सियत हैं। अपनी प्रसिद्धि और टिकटॉक पर फॉलोइंग का इस्तेमाल करते हुए ridoy बाबू महिलाओं की तस्करी के लिए नौकरी का लालच देते थे। ये सभी आरोपी बांग्लादेश से हैं, जो कि रिपोर्ट के अनुसार बताया गया है। और मेरी जानकारी का स्रोत भी social media है और ये जानकारी मैं आप तक शेयर कर रही हूँ।